Welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम twelfth standard new syllabus Maharashtra board subject economics का chapter number eight public finance in India study करने वाले हैं। Public finance in India का इंट्रोडक्शन मैंने इन डिटेल एक्सप्लेन किया है, मतलब इंट्रोडक्शन का पार्ट बहुत ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन किया है। जिसने वो वीडियो नहीं देखी है वो वीडियो पहले देख लेना और उसके बाद में ये पार्ट टू वीडियो है इसे देखना, क्योंकि इंट्रोडक्शन समझना ज़्यादा ज़रूरी है। It's a very important chapter, ये जो हमारा चैप्टर है Public Finance in India, और इसकी एक्सरसाइज भी मैं जल्दी अपलोड कर दूंगी। और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Instagram के ऊपर, नीचे लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, Instagram पर फॉलो करके आप मुझसे अपने क्वेश्चंस और क्वेरीज पूछ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। लाइक करना बहुत ही आसान है, नीचे एक लाइक का बटन दिया है उसको जस्ट आपको प्रेस करना है, तो इससे मुझे खुशी होती है और कुछ नहीं। यहाँ पे हम फर्स्ट देखने वाले हैं difference between public finance and private finance. Public finance और प्राइवेट फाइनेंस के अंदर डिफरेंस क्या है। Public finance मैंने आपको पहले भी बताया था, पब्लिक रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर गवर्नमेंट, ठीक है। पब्लिक को कौन ऑटोमेटिकली मैंने आपको इंट्रोडक्शन के पार्ट में बताया था कि कौन रिप्रेजेंट करता है, गवर्नमेंट। गवर्नमेंट का फाइनेंस मतलब गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर, गवर्नमेंट का रेवेन्यू हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। और प्राइवेट फाइनेंस मतलब प्राइवेट इंडिविजुअल, जो कंपनी होल्डर्स होते हैं, फर्म्स ओनर्स होते हैं, जो प्राइवेट इंडिविजुअल होते हैं, जिनकी पूरी इंडि जो होती है कंपनी वो प्राइवेटली ओन्ड होती है, उसका मालिक भी प्राइवेट होता है, उसमें कोई गवर्नमेंट इंटरफेरेंस नहीं होता है, ठीक है। इंडिविजुअल पर्सन की होती है और उसका यहाँ पे फाइनेंस और रेवेन्यू की बात होगी प्राइवेट फाइनेंस के अंदर। तो फर्स्ट पॉइंट है ऑब्जेक्टिव। इनके दोनों के ऑब्जेक्टिव में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, क्योंकि देखो Public Finance जो रिप्रेजेंट करता है गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू, ये Public Finance के अंदर इनका ऑब्जेक्टिव क्या होता है, गवर्नमेंट Public Finance का ऑब्जेक्टिव होता है कि वो सोशल जो है सोशल एडवांटेज दें सोसाइटी के अंदर, ठीक है। To offer maximum social advantage to the society. Society को बहुत ज़्यादा यहाँ पे एडवांटेज देने के लिए इनका ऑब्जेक्टिव होता है कि जो हमारी सोसाइटी है वो ज़्यादा से ज़्यादा डेवलप हो। और देखिए आप, गवर्नमेंट हमारे लिए बहुत सारे वेज में जो है वर्क करती है कि हमारी सोसाइटी डेवलप होनी चाहिए, चाहे वो Public Finance के अंदर बहुत ज़्यादा खर्चा हुआ था, आपने देखा कि स्वच्छ भारत मिशन के लिए भी बहुत ज़्यादा खर्चा हुआ, तो ये सोसाइटी के लिए ही है। एट एट द एंड फ़ायदा किसका होने वाला है इसमें, स्वच्छ भारत मिशन और बाकी सारे जितने भी मिशन है गवर्नमेंट के, Public Finance के अंदर उनका खर्चा आता है। उनका मेन मोटिव क्या होता है, सोसाइटी को एडवांटेज पहुंचाना, सोसाइटी को यहाँ पे सबसे ज़्यादा एडवांटेज होने वाला है। तो इनका ऑब्जेक्टिव यही होता है एट the end कि इनको क्या करना है, सोसाइटी को एडवांटेज पहुंचाना है, सोशल एडवांटेज होना चाहिए इनके फाइनेंस का, ठीक है।
प्राइवेट फाइनेंस जो है वो अलग है। ये क्या करते हैं, प्राइवेट के इंटरेस्ट को ही फुलफिल करने में लगे पड़े रहते हैं। फॉर एग्जांपल, चलो एग्जांपल ऐसे ही नॉर्मली बता देती हूँ और समझाने के लिए कि अगर देखो एक ले लेते हैं गवर्नमेंट का हॉस्पिटल Public finance के अंदर और एक लेते हैं प्राइवेट का हॉस्पिटल। तो यहाँ पे क्या होगा, ये प्राइवेट के इंटरेस्ट को जो है फुलफिल करते हैं और at the same time public finance के अंदर अगर गवर्नमेंट का हॉस्पिटल होगा तो वो ज़्यादा से ज़्यादा सोसाइटी के लिए होगा ना, और जो प्राइवेट वाला होगा वो सिर्फ और सिर्फ जिसने ज़्यादा पैसे दिए, मतलब प्राइवेट इंटरेस्ट आ जाता है ना यहाँ पर। तो सिर्फ समझाने के लिए मैंने आपको समझाया, लिखना आपको यही है टू फुलफिल प्राइवेट इंटरेस्ट, ठीक है। Determination of expenditure next point है। यहाँ पे फर्स्ट क्या होता है, Public finance के अंदर गवर्नमेंट फर्स्ट डिटरमाइन करती है कि उसका वॉल्यूम कितना है, ठीक है, और उसके बाद में वो different ways of its expenditure decide करती है। लेकिन जो प्राइवेट का जो फाइनेंस होता है, इंडिविजुअल कंसिडर करता है पहले उसकी इनकम कितनी है। इंडिविजुअल जो भी ओनर होता है, कंपनी का ओनर हो गया, कोई भी एक इंडिविजुअल फर्म है, प्राइवेट फाइनेंस के अंदर उसकी कंपनी आती है, प्राइवेटली ओन्ड उसकी कंपनी है समझिए, तो वो पहले क्या करेगा, वो पहले देखेगा कि उसकी इनकम कितनी है and then determines the volume of expenditure. Next point है third, credit status. Public finance का हाई डिग्री होता है क्रेडिट स्टेटस मार्केट के अंदर, लेकिन प्राइवेट फाइनेंस का जो है क्रेडिट लिमिटेड होता है, ठीक है, उनका बहुत ही लिमिटेड होता है। बहुत इजी डिफरेंस बिटवीन है, आप तो एक बार में ही याद कर सकते हो अच्छे से। अगर एक बार वीडियो पूरी देख ली तो आपको सारे पॉइंट्स याद हो जाएंगे। राइट टू प्रिंट करेंसी, ये गवर्नमेंट को होता है, थ्रू आरबीआई वो प्रिंट कर सकती है नोट्स। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है आरबीआई के थ्रू ही क्या करती है, प्रिंट करती हैं हमारे नोट्स को। लेकिन जो वन रुपी का कॉइन आता है ना, वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही जो है प्रिंट करती है। लेकिन जो नोट्स आते हैं वो reserve bank of India print करती है, गवर्नमेंट ही कराती है, लेकिन थ्रू आरबीआई प्रिंट होते हैं वो नोट्स। लेकिन प्राइवेट इंडिविजुअल को ऐसा बिल्कुल भी राइट नहीं है। आप सोचिए, किसी कंपनी को ऐसा राइट दिया है कि गवर्नमेंट ने कि वो प्रिंट कर सकती है नोट्स? नो। आंसर क्या है? नो, ऐसा कोई भी राइट नहीं है किसी के पास एक्सेप्ट द गवर्नमेंट कि वो प्रिंट कर सकते हैं नोट्स। तो private individual does not enjoy such right. Such right मतलब वो राइट नहीं है उनके पास कि वो प्रिंट करें नोट्स। तो प्राइवेट इंडिविजुअल करेंसी प्रिंट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है elasticity of finance. Elasticity of finance मतलब इलास्टिसिटी चेंज कर सकते हैं वो फाइनेंस को। तो Public finance की जो इलास्टिसिटी है वो मोर इलास्टिक है। मोर इलास्टिक इसलिए है, एक एग्जांपल देके बताती हूँ। Public finance, गवर्नमेंट के फाइनेंस एक्सपेंडिचर की बात हो रही है और बताया जा रहा है इलास्टिक है, तो समझाने के लिए मैं बताती हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया के अंदर कहीं पर भी एक इमरजेंसी आती है, नेचुरल कैलामिटीज़ आती हैं, तो गवर्नमेंट उस स्टेट को, पर्टिकुलर स्टेट को क्या करती है, कुछ अमाउंट ऑफ रिकवरी देती है। फॉर एग्जांपल के लिए अभी अभी रिसेंट एग्जांपल है महाराष्ट्र के अंदर जो भी नेचुरल कैलामिटी, वो जो जो पूरा औरंगाबाद उधर साइड में हुआ था, वहाँ पे पूरी, तो उसके लिए रिकवरी जो है अमाउंट दिया गया था। ऐसे ही जब केरला में बाढ़ आई थी तो वहाँ पे भी क्या हुआ था, कुछ अमाउंट दिया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से। तो ये क्या होता है, मोर इलास्टिक होता है। जैसे अगर जो भी ज़रूरत है उसके हिसाब से ये चेंज होता रहता है पब्लिक का फाइनेंस, इसलिए बोला गया है मोर इलास्टिक है। लेकिन जो प्राइवेट का फाइनेंस होता है उसको ज़्यादा स्कोप नहीं होती है, ठीक है। नेक्स्ट लास्ट पॉइंट है इफेक्ट ऑन इकोनॉमी। जो पब्लिक का जो फाइनेंस है उसका ट्रेमेंडस इम्पैक्ट होता है, मतलब बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होता है इकोनॉमी के अंदर। लेकिन जो प्राइवेट का फाइनेंस है उसका मार्जिनल इफेक्ट होता है। आपने देखा कि जो पब्लिक का Public finance है उसके जो भी डिसीजन होते हैं ऑटोमेटिकली हमें जो है अफेक्ट करते हैं। जैसे अगर टैक्स इंक्रीज़ कर दिया गवर्नमेंट ने, टैक्स डिक्रीज़ कर दिया टैक्स का रेट, तो सारा जो है इम्पैक्ट किसके ऊपर पड़ने वाला है, इकोनॉमी के अंदर, इकोनॉमी ऑफ अ कंट्री। और लेकिन मार्जिनल इफेक्ट होता है नेशनल इकोनॉमी के ऊपर प्राइवेट इंडिविजुअल और प्राइवेट फाइनेंस का। प्राइवेट फाइनेंस का कुछ ज़्यादा इफेक्ट नहीं होता है, सिर्फ मार्जिनल इफेक्ट होता है, ठीक है। ये डिफरेंस बिटवीन हो गया। अब हम यहाँ पर जो डायग्राम स्टडी करने वाले हैं, ये डायग्राम हार्ट एंड सोल और ये पूरा का पूरा अगर आपको चैप्टर स्टडी करना है तो बस अगर ये आपने डायग्राम अच्छे से याद कर लिया तो आप पूरा चैप्टर अच्छे से याद कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और ये फर्दर स्टडीज़ में भी आपको हेल्प करेगा। Public finance का ये जो स्ट्रक्चर है बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। स्ट्रक्चर ऑफ Public finance अब हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो फर्स्ट देखो यहाँ पे अलग-अलग पांच हैं। देखिए Public finance है, public expenditure, sorry public expenditure, public revenue, public डेप्ट, फिस्कल पॉलिसी और फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। फर्स्ट क्या है, पब्लिक एक्सपेंडिचर। देखो पब्लिक एक्सपेंडिचर मतलब, पब्लिक एक्सपेंडिचर मतलब कहाँ कहाँ पे खर्चा होता है।
Public finance, पब्लिक रेवेन्यू मतलब गवर्नमेंट के पास में पैसा कहाँ पर आता है, कहाँ से आता है। पब्लिक एक्सपेंडिचर जो है वो मतलब गवर्नमेंट पैसा कहाँ कहाँ पे इनकर कर रही है, मतलब खर्चा कर रही है। और पब्लिक रेवेन्यू मतलब गवर्नमेंट के पास पैसा आ रहा कहाँ से है। और जो थर्ड वन है पब्लिक डेप्थ, मतलब जो गवर्नमेंट है वो कहाँ कहाँ से लोन ले रही है। फॉर एग्जांपल अगर जो खर्चा है गवर्नमेंट का वो बढ़ जाता है तो वो क्या करती है, डेप्थ लेती है। डेप्थ मतलब लोन लेती है, पैसे उधार लेती है, इंटरनली भी लेती हैं और एक्सटर्नली भी लेती हैं। इंटरनल मतलब विद इन कंट्री, इंडिया के अंदर ही वो क्या करेंगी, लोन लेगी। लेकिन पब्लिक डेप्थ के अंदर जब एक्सटर्नली वो लोन लेंगी मतलब ये वर्ल्ड बैंक से लोन लिया जा रहा है। फॉर एग्जांपल के लिए मुंबई की जो मेट्रो है उसका पूरा सेटअप करने के लिए जो गवर्नमेंट ने लोन लिया था वो एक्सटर्नली लोन लिया था। एक्सटर्नल मतलब बाहर फॉरेन से उन्होंने लोन लिया था और वर्ल्ड बैंक से, ठीक है। तो वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ, इनसे क्या लिया जाता है, एक्सटर्नली लोन लिया जाता है। तो मुंबई मेट्रो का भी लोन लिया था, एक्सटर्नली लोन था वो, एक्सटर्नल लोन था वो, ठीक है, गवर्नमेंट ने लिया था। फिस्कल पॉलिसी के अंदर बहुत सारी पॉलिसीज़ आ जाती हैं गवर्नमेंट की कि वो यहाँ पे क्या कर रही हैं, जो है पब स्पेंडिंग लेवल को एडजस्ट कर रही हैं, टैक्स रेट को एडजस्ट कर रही हैं। पब फिस्कल पॉलिसी में यही होता है कि गवर्नमेंट क्या करती है, कभी-कभी टैक्स रेट को मॉनिटर करती है और उनको इंक्रीज़ कर देती हैं, कभी डिक्रीज़ कर देती हैं। तो ये सब फिस्कल पॉलिसी के अंदर आ जाता है। और फिस फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन, फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर स्मूथ और एफिशिएंट इम्प्लीमेंटेशन होता है रेवेन्यू का, एक्सपेंडिचर का, डेप्थ पॉलिसी ऑफ द गवर्नमेंट, ये सारा कुछ काम कहाँ होता है, फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू होता है। इसमें क्या होता है, इम्प्लीमेंटेशन होता है गवर्नमेंट के बजट्स का और पूरी ओवरऑल इकोनॉमी की ग्रोथ, कंट्री की ग्रोथ इसके थ्रू ही होती है, फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के अंडर आता है। और गवर्नमेंट का बजट का पूरा इम्प्लीमेंटेशन, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर से रिलेटेड, डेप्ट पॉलिसी ऑफ द गवर्नमेंट, सारा फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर आएगा। अब पब्लिक एक्सपेंडिचर मैंने आपको बताया कि वो कहाँ कहाँ पे इनकर कर रहे हैं मनी को। पब्लिक रेवेन्यू मैंने आपको बताया कि टैक्स से आता है और नॉन टैक्स से आता है। टैक्स से आता है और नॉन टैक्स से आता है गवर्नमेंट के पास रेवेन्यू। रेवेन्यू मतलब उनकी इनकम कहाँ कहाँ से आती है। तो एक आती है डायरेक्ट टैक्स से और एक आती है इनडायरेक्ट टैक्स से, ठीक है। अभी हम सिर्फ रेवेन्यू की बात कर रहे हैं तो अच्छे से चार्ट को समझना। दो तरीके से आती है, एक तो डायरेक्ट टैक्स से आती है और एक इनडायरेक्ट टैक्स से आती है, ठीक है। डायरेक्ट टैक्स कौन सा होता है? डायरेक्ट टैक्स वो होता है जो हम किसी के ऊपर इम्पोज नहीं, मतलब किसी के ऊपर शिफ्ट नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल इनकम टैक्स हो जाता है, वेल्थ टैक्स हो जाता है। इनकम टैक्स मतलब अगर मैं पैसे कमा रही हूँ, अगर मेरी इनकम है और मेरा इनकम टैक्स मैं खुद ही भरूंगी, मैं किसी और को नहीं बोल सकती हूँ कि मेरा इनकम टैक्स भर दीजिए। फॉर एग्ज़ाम्पल जितने भी गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ होते हैं या फिर जो नॉर्मली जो सर्विसेज करते हैं तो उनके ऊपर भी इनकम टैक्स लगता है, ठीक है। इनकम टैक्स होता है, अलग-अलग स्लॉट्स होते हैं। तो डायरेक्ट टैक्स में वो क्या होता है, हम किसी के ऊपर इम्पो शिफ्ट नहीं कर सकते उस टैक्स को, ठीक है। वो हमें खुद ही देना पड़ता है, भरना पड़ता है। आपको पता है ना, थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च तक सभी को टैक्सेस भरना होता है। जो फाइनेंशियल ईयर होता है फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च तक, ये पूरा टाइम पीरियड होता है हमारे फाइनेंशियल ईयर का। और इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर हमें टैक्स पेमेंट भी करना पड़ता है। जितने भी एम्प्लॉयज़, जो वर्किंग एम्प्लॉयज़ हैं, जो अ, महीने की इनकम होती है तो उसके एक अमाउंट होता है ना। टैक्स के अंदर भी बहुत सारे अलग-अलग स्लॉट होते हैं, जैसे ढाई लाख का स्लैब होता है, पाँच लाख का स्लैब होता है, दस लाख का स्लैब होता है। ये पूरा अलग-अलग स्लैब होते हैं जिसके ऊपर जैसे ten percent, twenty percent, twenty five percent इस तरीके से टैक्स के परसेंटेज होते हैं जो हमें भरने पड़ते हैं। लेकिन जो डायरेक्ट टैक्स होता है, फॉर एग्जांपल अगर आज मैं, अ, मेरे ऊपर टैक्स मुझे भरना है, टेन थाउजेंड का मुझे टैक्स भरना है गवर्नमेंट को, तो मुझे ही भरना पड़ेगा। ये मैं किसी को बोल नहीं सकती हूँ या किसी और के ऊपर मैं शिफ्ट नहीं कर सकती हूँ। लेकिन जो इनडायरेक्ट टैक्स होता है वो जो होता है वो इनडायरेक्ट इसलिए होता है क्योंकि उसका इम्पैक्ट और इंसिडेंस जो अलग-अलग पर्सन पे होता है। इसका मतलब मैं सिंपल बताती हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल आप एक प्रोडक्ट ख़रीदने जाते हो, एग्जांपल ले लेते हैं मैगी का, और उसके ऊपर लिखा होता है, फॉर एग्जांपल अगर बारह रुपये का मैगी का पैकेट आता है तो उसमें पीछे देखो, कभी देखा होगा तो अच्छे से, और अगर नहीं देखा होगा तो अब जब मैगी लेना तो उसमें देखना inclusive of all taxes, M R P लिखा होता है, और लिखा होता है इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस, तो वो पूरा जो अमाउंट होता है ना उसके अंदर टैक्सेस इंक्लूड होते हैं, तो वो इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर आ जाता है, ठीक है। और गुड्स और सर्विस टैक्स एग्जाम्पल है जीएसटी जो आ गया है हमारे कंट्री के अंदर, ठीक है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स। तो ये क्या होता है, जैसे हम एयरटेल का ब्रॉडबैंड कनेक्शन लेने जाते हैं तो सेवन नाइन्टी नाइन का उनका प्लान होता है, तो वो क्या करते हैं सेवन नाइन्टी नाइन रुपीज़ बताते हैं, लेकिन जब हम बिल बनाते हैं तो वो जीएसटी इंक्लूड करके प्राइस जो है सेवन नाइन्टी नाइन से इंक्रीज़ हो जाता है, ये नाइन फिफ्टी थाउजेंड तक इंक्रीज़ हो जाता है और एट हंड्रेड समथिंग इंक्रीज़ हो जाता है, मतलब इंक्रीज़ हो जाता है। आपको जो नॉर्मल अमाउंट दिखता है वो उतना नहीं रहता है, जब जीएसटी लग जाता है तो ये बढ़ जाता है। नॉर्मल आप कहीं भी दुकान पर शॉप पे कुछ प्रोडक्ट लेने जाओगे तो उसका नॉर्मल प्राइस होगा, लेकिन जीएसटी लगने के बाद उसका प्राइस इंक्रीज हो जाता है। ये होता है इनडायरेक्ट टैक्स, ठीक है। लेकिन जो डायरेक्ट टैक्स होता है वो प्रोपोर्शनेट होता है, प्रोग्रेसिव होता है और रिग्रेसिव इन नेचर होता है। ये आगे हम स्टडी करने वाले हैं इन डेप्थ जब मैं नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन की वीडियो बनाऊंगी उसके अंदर, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर अब हम देखते हैं पब्लिक डेप्थ, ठीक है। पब्लिक डेप्थ मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है, internally with in country loan लेते हैं और एक्सटर्नली मतलब वर्ल्ड बैंक से लोन लिया जाता है। लेकिन अभी हमने यहाँ पर पब्लिक रेवेन्यू स्टडी कर रहे हैं, तो पब्लिक रेवेन्यू के अंदर पब्लिक रेवेन्यू के अंदर नॉन टैक्स वाला हम अभी देखेंगे। नॉन टैक्स का यहाँ पर देखो, नॉन टैक्स मतलब कहाँ कहाँ से अलग जगह से इनकम आती है, फीस से आती है, prices of public goods and services, special assessment, fines and penalties, gifts, grants and donation, special levy, borrowings. ये सारे अलग-अलग जो हैं पॉइंट्स हैं जिसको हम इन डेप्थ में स्टडी करेंगे आगे के लेक्चर्स में और आगे की वीडियोस में मैं आपको पूरे इन डिटेल में समझा दूंगी। लेकिन अभी के लिए ये जो पॉइंट्स है, ये जो चार्ट्स है, वो आपको यहाँ पर समझा के दे रही हूँ, नहीं तो कभी-कभी हमें चार्ट्स भी समझ में नहीं आता है, इसलिए बता रही हूँ कि ये जो नॉन टैक्स का जो नॉन टैक्स का स्लैब है उसमें क्या-क्या इंक्लूड होगा, fees, prices of public goods, ये सारे कुछ इंक्लूड होंगे, ठीक है। फिस्कल पॉलिसी वाला देख लेते हैं। फिस्कल पॉलिसी के अंदर पब्लिक एक्सपेंडिचर, पब्लिक रेवेन्यू और पब्लिक डेप्ट। मैंने पहले ही बताया फिस्कल पॉलिसी डील करती है कि गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर, गवर्नमेंट का रेवेन्यू और गवर्नमेंट का डेप्ट मतलब लोन कैसा कैसा है, तो ये फिस्कल पॉलिसी के अंदर ध्यान रखा जाता है। फिस्कल एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर revenue, expenditure and debt policy और ओवरऑल ग्रोथ यहाँ पे कंसिडर किया जाता है फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर। और इम्प्लीमेंटेशन होता है बजट का, जो हमारा जो एनुअल स्टेटमेंट होता है, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, बजट। तो बजट को क्या किया जाता है, इम्प्लीमेंटेशन अंडर फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन किया जाता है। और ये जो चार्ट है ये अच्छे से यहाँ पे देख लो, और जो है पूरा चार्ट बनाने के भी जो है प्रिपरेशन स्टार्ट करो ये चार्ट बनाकर, तो ज़्यादा ध्यान में रहेगा कि कौन सा पॉइंट किसके अंडर आने वाला है। और नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे और डिटेल में मैं आपको सारा चैप्टर स्टडी करवाऊंगी। Thank you so much for watching this video.